नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया न्यूस के डिजिटल प्लैटफॉर्म पर और मैं हूँ आपके साथ गुलिस्पा आपकी स्किन केर रूटीन आपके वार्डरोब की तरह होती है साल में बार-बार आपको उसे अपडेट करना होता है मौसम में धीरे धीरे बदलाव हो रहा है सर्द हवाएं चलना शुरू हो गई है और इस से आपके स्किन भी dry होना शुरू हो गई है गर्मी के मौसम में स्किन को sun protection और oil control चाहिए होता है लेकिन सर्दियों में ठंडी हवाओं से dead cells बनते हैं जिससे त्वचा को हाइड्रेशन की ज़रूरत पढ़ती है। अब वक्त आ गया है कि आप अपना स्किन केर रूटीन बदले और साथ ही ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी बदलाव लाएं। हम कुछ टिप्स बता रहे हैं जिससे बदलते मौसम में आपकी त्वचा स्वास्त और मुलायम बनरी रहे। तो पहले नंबर पर आता है क्लिंज करने का तरीका बदले। वक्त आ गया है कि आप फॉमिंग या जेल क्लिंग की जगह पर क्रीमी क्लिंजर का प्रयोग करें। जाडे के मौसम में जेल या फॉम बेस्ट क्लिंजर के स्किन ड्राय हो जाती है। क्रीमी क्लिंजर से आपकी त्वचा को मॉस्टराइजर मिलेगा। दूसरे नमबर पर आता है SPF का प्रयोग जरूर करें। लोगों की आमधार्ना है कि संस्क्रीम का प्रयोग सिर्फ गर्मियों में किया जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है। UVA किनने जितनी गर्मियों में हानिकारक होती हैं उतनी ही जाडे में भी होती है। इसलिए ठंड में भी संस्क्रीम जरूर लगाना चाहिए। तीसे नमबर पर आप अपनी त्वचा को हाइडरेटेड रखें। बदलते मौसम में टोनर का प्रयोग जरूर करें। अल्कोहॉल फ्री टोनर का इस्तिमाल करे. आगे बाद करेंगे सिकन को उतारने के लिए स्क्राप का इस्तिमाल करे। इस मौसम में अगर नए तवचा आती हैं तो बहुत ग्लो करती है। और डेड اسकन स्केल्स को रिपेर करने में मदद भी करती है। इसकिन को स्मूद बनाने के लिए फेशल स्क्रब का रेगिलर प्रियोग करना चाहिए फिलाल के लिए नहीं जुड़े रही है इंडिया न्यूस के डिजिटल प्लैटफॉर्म के साथ मुझे दीजिए इजाज़त धन्यबाद